हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे फाइव मार्क्स एंड टेन मार्क्स के आंसर राइटिंग कैसे करनी है। काफ़ी टाइम से हमारे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि फाइव मार्क्स में और टेन मार्क्स में कितना आंसर लिखना पड़ता है, ये बता दीजिए। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि फाइव मार्क्स के आंसर के लिए आपको कितना लिखना है और टेन मार्क्स के आंसर के लिए आपको कितना लिखना है। साथ में हम ये जानेंगे कि आप किस तरीके से अच्छी आंसर राइटिंग करके अच्छे से अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में क्या रहता है, बच्चे अच्छे से आंसर शो नहीं कर पाते, अपना उतने अच्छे से presentation नहीं दे पाते हैं जितना उनको याद है, तो उनके नंबर कम आते हैं। हर बार वो लिख के अच्छा आते हैं तब भी वो फेल हो जाते हैं, अब कम नंबर आते हैं। तो आप ये वाली टिप्स फॉलो करके अच्छे नंबर ला सकते हैं, क्योंकि जब आंसर बुक चेक होती है आपकी आंसर कॉपी, तो उसमें इतना टाइम नहीं रहता टीचर के पास कि वो आपको पूरा आंसर पढ़ के देखे, तो वो आपका एक presentation देखते हैं कि आंसर का वे ऑफ लुक कैसा लग रहा है, तो उसके आधार पर आपको नंबर मिलते हैं। तो हमेशा अपना presentation अच्छे से अच्छा रखने की कोशिश कीजिएगा। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है कि आपको कितने पेज लिखने हैं, पेजेस कितने आपको लिखने हैं। तो वन और टू मार्क्स में तो ये रहता है आपको उतना ही आंसर देना है जितना वो पूछा गया। वन मार्क्स का ऑब्जेक्टिव रहते हैं तो ओटी आपको सिलेक्ट करनी है। टू मार्क्स में आपको पर्टिकुलर एक वन लाइनिंग में पूछा जाता है, तो वन लाइन या वन पैराग्राफ में आपको आंसर लिखना है। अब बात करें फाइव मार्क्स और टेन मार्क्स में, तो इसमें क्या रहता है कि तो फाइव मार्क्स में आपको टू से थ्री पेज का आंसर लिखने पड़ते हैं। तो इसमें आप कम से कम कोशिश कीजिए कि दो पेज का तो लिख ही दें, और कहीं आपको अच्छे से आता है उसके बारे में तो आप तीन पेज तक उसको ले जा सकते हैं। टेन मार्क्स में आपको इसका डबल फोर से सिक्स पेज का आंसर लिखना पड़ता है। कहीं हम वर्ड्स में बात करें तो आपको इसमें कम से कम आठ सौ वर्ड्स में आंसर देना है और इसको पंद्रह सौ से सोलह सौ वर्ड्स में आंसर करना है। तो ये हमारा पहला पॉइंट हो गया पेजेस का। अब हम सेकंड पॉइंट पर बात करें। सेकंड पॉइंट है हमारा कि हमें सबसे पहले उसमें श्लोक लिखना है, रिलेटेड श्लोक आपको इसके अंदर लिख देना है। तो हमारा कोई भी जैसे आंसर आता है, जैसे ज्वर से रिलेटेड क्वेश्चन आया है कि ज्वर की पूर्व रूप लिखें फाइव मार्क्स में और उसका जी लिखें। अब आपको पूर्व रूप का श्लोक नहीं भी याद है, आपको ज्वर से रिलेटेड श्लोक याद है तो आप उसको लिख दीजिए। कम से कम श्लोक लिखने से आपका presentation अच्छा पड़ता है उसका आंसर का। और फिर कभी कभी टीचर भी इतना ध्यान नहीं देते कि पूर्व रूप पूछा था क्या, क्या पूछ संप्राप्ति पूछा था, वो देखते हैं कि आपने ज्वर में पूछा गया और ज्वर का श्लोक लिखा है, तो वो अच्छे मार्क्स दे देते हैं कि आपको कोई श्लोक याद है उससे रिलेटेड। फिर तीसरा हमारा पॉइंट आता है, इसमें आपका पूरा बॉडी रहती है आंसर की मेन। तो आपकी जिस भी लैंग्वेज में आप आंसर लिखते हैं, इंग्लिश में या फिर आप हिंदी में आंसर लिखते हैं तो हिंदी, जिसमें भी आप लिखते हैं उसमें आप कोशिश कीजिएगा कि सबसे पहला कि पॉइंटों में आंसर दें। पॉइंट्स में आंसर लिखने से क्या होता है, आपका पेज कवर अप हो जाता है और चेक करने वाले के लिए भी हेल्प मिलती है, तो वो अच्छे नंबर देता है। जब आप पैराग्राफ लिखते हैं तो वो राइटिंग भी बिगड़ जाती है पैराग्राफ लिखने के चक्कर में, और बहुत ही कम स्पेस कवर हो पाता है। तो आप कोशिश करें कि पॉइंट में लिखें। सेकेंड, आप कोशिश करें कि स्पेस दे के लिखें, बिल्कुल पास पास आप ना लिखें। कोई भी चीज़ लिख रहे हैं, जैसे आप बिल्कुल ऐसे लिख देंगे तो अब ये दिखाई नहीं दे रहा है, वही आप भले ही गंदी राइटिंग हो तब भी स्पेस दे के लिखेंगे दूर दूर, तो वो अलग दिखाई देगा बड़ा बड़ा। तो आपको इस तरीके से नहीं लिखना है, ऐसे कोशिश करना है कि बड़ा बड़ा दूर दूर लिखने की कोशिश करें। और तीसरा हमारा पॉइंट है कि दो आंसर के बीच में आपको स्पेस छोड़ना है। कहीं आप यहाँ पे आपका कोई आंसर ख़त्म हो रहा है तो आप दूसरा आंसर लिखने के लिए स्पेस छोड़ के लिखें, और नहीं तो कोशिश करें आप हमेशा कि न्यू आंसर को न्यू पेज से स्टार्ट करें। तो न्यू आंसर और न्यू पेज, ये आप हमेशा याद रखिए। तो न्यू आंसर को हमेशा न्यू पेज से स्टार्ट करें।
अब हम बात करें और आप और क्या कर सकते हैं, तो जब आपने इसमें बॉडी वाला पार्ट हो जाए आपका, तो फिर आप कोशिश करें उसी चीज़ को आप चार्ट में या फिर डायग्राम के रूप में शो कर सकते हैं। चार्ट या diagrams के रूप में आप उसको प्रेजेंट करें तो उससे क्या होता है, एक तो आपका वो पूरे पेज कवर अप हो जाएगा, दूसरा टीचर को अच्छा लगता है कि हाँ इसने डायग्राम बनाया तो वो नंबर और अच्छे देता है। तो आपके आंसर में एक श्लोक कोशिश करें और एक डायग्राम या फिर कोई चार्ट वगैरह टेबल के रूप में हो तो टेबल के रूप में आप बना के ज़रूर आएँ। इन चार पॉइंट्स के अलावा एक और आपको लास्ट पॉइंट याद रखना है, नंबर फाइव पॉइंट, वो है कि कहीं आपको कोई आंसर याद नहीं आ रहा, आपने जैसे आपने देख लिया शुरू में कि आपको दो पेज लिखना है और आपको सिर्फ एक ही पेज याद आ रहा है उस आंसर के बारे में, एक पेज या डेढ़ पेज आपको याद आ रहा है, तो फिर आप बचा हुआ आधा पेज के लिए जगह छोड़ के, स्पेस छोड़ के आप न्यू आंसर स्टार्ट कर दीजिए, अपना टाइम मत बर्बाद कीजिए उसके लिए याद करने के लिए। फिर क्या होगा, जब आप नेक्स्ट आंसर लिख रहे होंगे तो नेक्स्ट आंसर लिखते टाइम शायद आपको वाला आंसर याद आ जाए, तब आप उसको दोबारा से जाके लिख सकते हैं। नंबर वन आपका। नंबर दो क्या रहता है कि बहुत सी बार आपको उस टाइम पे सही लग रहा है वो आंसर और आपने लिख दिया, बाद में आपको पता चला कि इसमें एक पैराग्राफ गलत था, तो आप उसको सिंपली ऐसे कट करके फिर आप उसको दोबारा आगे से लिख सकते हैं। तो कहीं आपने स्पेस ही नहीं छोड़ रखा होगा तो फिर आप चाह के भी उसको कर नहीं कर सकते करेक्ट। तो कभी भी टू मार्क्स का आंसर लिखें या फाइव मार्क्स का लिखें या टेन मार्क्स का लिखें, कोई भी आंसर लिखें तो इतना स्पेस छोड़ें कि कहीं उसमें कुछ भी जगह करना हो आपको सही, तो आप उसमें करेक्शन कर सकें। तो करेक्शन के लिए आप हमेशा जगह छोड़ें और फिर लास्ट में यहाँ पे टाइम बच जाए तो आप दो आंसर के बीच में एक लाइन खींच के आप अपना दोबारा से रीचेक कर लीजिएगा। और जितना अच्छा आप प्रेजेंट करेंगे आंसर को उतना ही अच्छा आपको नंबर मिलेंगे। आप कहेंगे तो हम आपको डिस्क्रिप्शन में आंसर राइटिंग के लिए बच्चों के टॉपर्स के प्रोवाइड करवा देंगे कि किस तरीके से वो आंसर राइटिंग करते हैं नोट्स के रूप में। तो आप हमें कमेंट कीजिएगा तो हम आपको बता देंगे। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं, उसमें आपको स्टडी मटेरियल साथ में नोट्स वगैरह प्रोवाइड करवाते हैं हम लोग, तो आप उसको में वहाँ जुड़ के वो नोट्स वगैरह ले सकते हैं। Thank you for watching.